दोस्तों क्या फेसबुक पर एक नए ग्रुप को क्रिएट करना चाहते हो, यानी कि ये फेसबुक पर एक नए ग्रुप को आप बनाना चाहते हो, तो इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा दोस्तों, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको बारीकी से बिल्कुल बताने वाला हूं कि फेसबुक पर ग्रुप कैसे बनाते हैं। दोस्तों अगर आप चाहते हो कि मैं भी अपने फेसबुक पर एक ग्रुप बनाऊं तो इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। एकदम बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप मैं आपको बताऊंगा कि फेसबुक पर एक ग्रुप कैसे बनाते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को करते स्टार्ट, वीडियो शुरू करते। वीडियो शुरू करने से पहले आप जान लीजिए कि मेरा नाम है अमन और आप देख रहे हैं हमारे YouTube channel Aman Ron2। तो चलिए वीडियो को करते हैं स्टार्ट। दोस्तों हम अपने मोबाइल के स्क्रीन पर आ चुके हैं और मैं आपको बारीकी से बता दूं दोस्तों कि पहले आपको क्या करना है, फेसबुक को ओपन कर लेना है। जैसे कि मैं यहाँ फेसबुक ओपन कर लेता हूँ दोस्तों। फेसबुक ओपन करने के बाद आपको क्या करना है दोस्तों, फर्स्ट स्टेप ये है कि आपको क्या करना है, आपके मोबाइल के राइट साइड के कॉर्नर में आपको थ्री लाइन देखने को मिलता है। जैसे कि आप यहाँ देख पा रहे होंगे दोस्तों, थ्री लाइन आपको शो कर रहा है। तो इस थ्री लाइन में आपको क्या करना है, आपको क्लिक कर लेना है। जैसे कि मैं यहाँ थ्री लाइन में क्लिक कर लेता हूँ दोस्तों। क्लिक करने के बाद आपको नीचे का और स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद आपको सामने यहाँ ऑप्शन देखने को मिल जाता है ग्रुप्स का। दोस्तों अगर आपको फर्स्ट में आपको यहाँ कहीं नहीं दिखाई देता है तो आपको क्या करना है, आपको नीचे को ओर आ जाना है। जैसे कि मैं आपको बता दूं दोस्तों कि नीचे को ओर स्क्रॉल करना है और आपको यहाँ एक ऑप्शन शो करता है जैसे कि सी मोर का। तो अगर आप इसमें क्लिक करते हो तो आपको बहुत सारे ऑप्शन नीचे को और भी देखने को मिल जाता है। तो इस पर आप क्लिक करते हो तो नीचे को और कहीं ना कहीं आपको ग्रुप्स का ऑप्शन मिल जाता है। लेकिन दोस्तों मेरा यहाँ फर्स्ट में ही ऑप्शन शो कर रहा है, जैसे कि आप यहाँ देख पा रहे होंगे ग्रुप्स का। तो मैं इस पर क्लिक कर लेता हूँ। तो आपको जहाँ भी मिले दोस्तों आपको क्लिक कर लेना है उसको। ग्रुप्स में मैंने क्लिक कर दिया दोस्तों। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ ऑप्शन देखने को मिलता है, कुछ इस तरह का पेज ओपन होगा। तो आपको यहाँ क्रिएट का ऑप्शन देखने को मिलता है। जैसे कि आप यहाँ देख पा रहे होंगे दोस्तों प्लस की आइकन। तो आपको क्या करना है, इस क्रिएट में आपको क्लिक करना है। तो मैं यहाँ क्लिक कर देता दोस्तों क्रिएट में। तो प्लस का आइकन में आपको क्लिक कर देना है कुछ इस तरह। तो दोस्तों कुछ इस तरह के पेज आपके सामने खुल के आ जाएगा। जैसे कि आप देख पा रहे हैं नेम और जैसे कि नेम your group. तो दोस्तों आपको ग्रुप का नाम जो भी आपको बहुत ही अच्छा लगे कुछ अच्छा सेलेक्ट कर लीजिएगा। तो आपको ग्रुप के नेम में आपको फर्स्ट में वही डालना है। जैसे कि मैं यहाँ फर्स्ट में डाल देता हूँ दोस्तों, जैसे कि फर्स्ट में आपको नेम your group में आपको डाल देना है कुछ भी जो आपके नाम सेलेक्ट करके आप अपने ग्रुप के नाम जो भी आप पसंद करके रखिएगा आपको वहाँ डाल देना है। जैसे कि मैं यहाँ फिल कर देता हूँ ऐसे फॉर एग्जांपल के लिए मस्ती ग्रुप, मस्ती ग्रुप मैं ऐसे ही फॉर एग्जांपल के लिए जैसे कि मैं मस्ती ग्रुप ऐसे ही डाल दिया दोस्तों। तो आपको जो भी आपको कुछ अच्छा यूनिक नाम जो है आपको ग्रुप के नाम आप सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद आपको नीचे को और आपको देखने को मिल जाता है आपको जो जैसे कि आप अपने ग्रुप को आप क्या रखना चाहते हैं, कि पर्सनल रखना चाहते हैं कि आप पब्लिक करना चाहते हैं, तो आपको यहाँ ऑप्शन मिल जाता है प्राइवेसी का।
तो दोस्तों आपको क्या करना है, आपके बगल में जैसे कि आपको यहाँ डॉट के बगल में आपको यहाँ बिंदु दिखाई दे रहा है, आपको इस डॉट में आपको क्लिक करना है। जैसे कि मैं यहाँ क्लिक कर लेता हूँ दोस्तों। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ जो भी रखना है, जैसे कि आप अपने ग्रुप को पब्लिक रखना चाहते हैं या फिर आप अपने ग्रुप को जैसे कि आप पब्लिक रखना चाहते हैं या फिर पर्सनल रखना चाहते हैं, प्राइवेट रखना चाहते हैं, तो आप यहाँ कर सकते हैं। तो दोस्तों आपको क्या करना है, मैं आपको यहाँ एक बात और बता दूँ दोस्तों, अगर आप अपने ग्रुप को कुछ भी यहाँ सेलेक्ट करते हो तो आपके अगर आपके ग्रुप को पब्लिक कर देते हैं तो आपके ग्रुप जो है बाद में आप चेंज नहीं कर सकते हो दो, दोस्तों, यानी कि आपको ग्रुप को ही डिलीट करना होगा तभी आपके जो है ग्रुप पब्लिक से हटेगा, नहीं तो आपके ग्रुप ग्रुप जो है पब्लिक में चला जाएगा। तो आपको इस बात के बात को ध्यान रखना है दोस्तों। तो मैं अपने ग्रुप को जो है पर्सनल ही रखना चाहूँगा दोस्तों, यानी कि प्राइवेट ही रखना चाहूँगा। तो मैं दो नंबर वाला में क्लिक कर लेता हूँ। उसके बाद जो है फाइनली डन कर देता हूँ। तो मेरा ग्रुप जो है दोस्तों, मेरा ग्रुप जो है हाइड हो चुका है, यानी कि मेरे ग्रुप में जितने भी सदस्य को मैं जो है ऐड करूंगा वही मेरा देख सकता है दोस्तों। तो आपको क्रिएट ग्रुप आपको नीचे में देखने को मिल जाता है, तो आप यहाँ क्रिएट ग्रुप में क्लिक कर लीजिएगा। तो मैं यहाँ क्लिक कर देता हूँ दोस्तों। जैसे कि मैंने यहाँ क्लिक कर दिया दोस्तों। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ आपको ग्रुप में कितने लोगों को आप जो है रखना चाहते हो आप यहाँ से इन्वाइट कर सकते हो। तो मैं यहाँ रख देता हूँ दोस्तों कुछ अपने दोस्त को, जैसे कि मैं ये सब दोस्त को मैं अपने ग्रुप में ऐड कर देता हूँ। मैं ज़्यादा नहीं करता हूँ दोस्तों, जैसे कि मैं फ़िलहाल एग्जांपल के लिए मैं इसको सिलेक्ट कर लिया हूँ दोस्तों। सेलेक्ट करने के बाद आप चाहो तो जितने भी आप अपने ग्रुप में ऐड कर सकते हो, आप अपने फ्रेंड को इनवाइट कर सकते हो। उसके बाद आपको क्या करना है दोस्तों, आपके मोबाइल के राइट साइड के ऊपर में आपको नेक्स्ट का ऑप्शन देखने मिलता है, तो आपको इस नेक्स्ट में आपको क्लिक कर लेना है। जैसे कि मैं यहाँ क्लिक कर लेता हूँ। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ आपसे पूछता है कवर फोटोज़, यानी कि आप अपने आप अपने ग्रुप्स के लिए कि आप अच्छा सा कवर फोटोज़ आप यहाँ बनाकर आप डाल सकते हो दोस्तों। अगर आपको नहीं आता है दोस्तों कि आपको कवर फोटोज़ कैसे बनाते हैं, तो मैं आप अगर कमेंट करके इस वीडियो में पूछते हो तो मैं इसके में भी एक वीडियोस बना दूंगा कि फेसबुक के ग्रुप के लिए एक अच्छा सा प्रोफेशनल कवर फोटोज़ कैसे बनाते हैं। तो मैं भी अभी नहीं बनाया हूँ दोस्तों, तो मैं यहाँ कोई भी फ़ोटोज़ यहाँ सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो मैं इस पर क्लिक कर देना है दोस्तों। क्लिक करने के बाद आप अब डायरेक्ट चले जाते हैं आप अपने एल्बम में। तो मैं यहाँ से कोई एक फ़ोटोज़ को सिलेक्ट कर लेता हूँ दोस्तों। फॉर एग्जांपल के लिए मैं अपने ऐसे मैं भी नहीं बनाया हूँ दोस्तों कवर फ़ोटोज़, मैं यहाँ से एक फ़ोटो सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो मैंने ये वाली फ़ोटोज़ को सिलेक्ट करके डन कर दिया हूँ दोस्तों। तो मैं यह देख सकते हैं दोस्तों, आप चाहो तो अपने हिसाब से इसको सिलेक्ट कर सकते हो। तो मैं यहाँ कवर फोटो सेलेक्ट कर लिया हूँ दोस्तों। फिलहाल मैं बनाया नहीं हूँ, इसके लिए अगर आप पूछते हो तो मैं अलग से एक वीडियोस बना दूंगा इसके बारे में कि कवर फोटोज़ कैसे बनाते हैं एकदम बिल्कुल प्रोफेशनल। तो मैं ऐसे ही सेलेक्ट कर लिया दोस्तों। सेलेक्ट करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ सेव का ऑप्शन देखने मिलता है, तो सेव में आपको क्लिक कर देना है। जैसे कि मैं यहाँ क्लिक कर देता हूँ दोस्तों। जैसे कि सेव यानी कि कवर फोटोज़ जो है लग चुका है दोस्तों, यानी कि अपलोड हो चुका है इस ग्रुप के लिए। तो यहाँ थोड़ा इंटरनेट प्रॉब्लम है दोस्तों, तो थोड़ा सा हाँ, तो ये जो है आप बाद में इसको एडिट भी कर सकते हो, यहाँ एडिट का ऑप्शन है, बाद में आप हटा भी सकते हो, अलग से लगा भी सकते हो, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है दोस्तों। उसके बाद आपको क्या करना है दोस्तों, आपको नीचे की ओर आना है। उसके बाद जो है नेक्स्ट में क्लिक करना है। आपको यहाँ देखने को मिल रहा होगा नेक्स्ट का, तो आपको नेक्स्ट में क्लिक कर लेना है। जैसे कि मैं नेक्स्ट में क्लिक कर लेता हूँ दोस्तों। आपको यहाँ फिर से आप पूछता है डिस्क्रिप्शन, आप अपने ग्रुप के बारे में कुछ बोलना चाहते हो, कुछ लिखना चाहते हो खासियत के बारे में, तो यहाँ लिख सकते हो अपने डिस्क्रिप्शन में। तो मैं ऐसे ही लिख देता हूँ दोस्तों, कुछ भी लिख सकता हूँ अपने फ्रेंड के लिए। आप चाहो तो कुछ अच्छे से लिख सकते हो आप अपने गुण के बारे में, आप अपने ग्रुप के बारे में। तो मैं यहाँ लिख देता हूँ दोस्तों कि हाई फ्रेंड्स, जैसे कि मैं यहाँ लिख देता हूँ hi friends and and love you, hi friend and love you all. मैं ऐसे कर देता हूँ दोस्तों, जैसे लव you all, मैं ऐसे सेलेक्ट कर लिया दोस्तों, लव you all. तो मैं ऐसे ही डिस्क्रिप्शन आप बाद में लिख भी सकते हो। उसके बाद आपको क्या करना है, नेक्स्ट में क्लिक कर लेना है। नीचे की ओर नेक्स्ट का ऑप्शन देखने मिलता है, नेक्स्ट में क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको कुछ इस तरह के प्रोसेसिंग लेगा। उसके बाद फाइनली आपको क्या करना है, डन में क्लिक कर देना है। तो आप यहाँ देख सकते हैं दोस्तों कि आपको डन का ऑप्शन देखने मिला है, तो डन में आपको क्लिक कर देना है। तो मैं यहाँ डन में क्लिक कर देता हूँ दोस्तों। तो आप देख पा रहे हो दोस्तों कि कुछ इस तरह के ग्रुप जो है मेरा बन चुका है, बहुत ही एक अच्छा सा ग्रुप जो है बन चुका है। तो आप भी इस तरह के ग्रुप बना सकते हैं दोस्तों। आप बाद में आप अपने फ्रेंड को इनवाइट भी कर सकते हैं दोस्तों। तो इसके बारे में मैं डिटेल्स और भी बता दूंगा दोस्तों इसके बारे में कि अर्निंग कैसे करते हैं इस ग्रुप से। तो कुछ इस तरह का आप अपने भी एक अच्छे से आप अपने फेसबुक पर ग्रुप बना सकते हो दोस्तों, कुछ इस तरह। तो उम्मीद करते हैं यह जानकारी आपको पसंद आई है दोस्तों। पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। आप देख पा रहे होंगे कि एक बहुत ही अच्छा एक प्रोफेशनल जो है एक अच्छे से एकदम ग्रुप बन चुका है दोस्तों। कुछ कुछ इस तरह के आप भी ग्रुप बना सकते हो बिल्कुल ही। आप यहाँ से बाद में फ़ोटो भी पोस्ट कर सकते हो दोस्तों। बहुत सारे ऑप्शन यहाँ देखने को मिल जाता है, आप अपने ग्रुप में इस तरह आप बना सकते हो। और भी आप चाहो तो आप अपने फ्रेंड को और भी ग्रुप में यानी कि आप इन्वाइट कर सकते हो। चाहो तो आप अपने इसके बाद भी आप अपने फ्रेंड को इन्वाइट कर सकते हो। ग्रुप बनाने के बाद भी आप जो है इन्वाइट कर सकते हो। इन्वाइट में क्लिक करके आप इन्वाइट कर सकते हो दोस्तों। उम्मीद करते हैं यह जानकारी आपको पसंद आई है दोस्तों। पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा।
Dosto यह वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल में अगर पहली वीडियो देख रहे हैं और आपको लगे कि इसी तरह के हमेशा इस चैनल से जानकारी मिलता रहे तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा। मिलते किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।